नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करने वाले हैं पेटीएम की लिस्टिंग के बारे में, साथ ही साथ कल पेटीएम के क्या टारगेट्स बन सकते हैं। तीन दिन मार्केट बंद रहा है, इन दिनों में कुछ डेवलपमेंट्स, कुछ स्टोरीज सामने आती हुई देखने को मिली है। सेबी भी नाराज़ है, इस तरह की बातें चल रही है, लेकिन एक रिपोर्ट है वो आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपसे चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो देखिए, स्टॉक की बेसिक डिटेल्स आप सभी को पता है। जो 2150 का इशू था उसकी तुलना में 1950 पर शेयर खुलता है, 1955 का हाई लगाता है, यानी ओपन होने के पाँच रुपये ही ऊपर गया, वहाँ से भयंकर गिरावट देखने को मिली और मार्केट क्लोज होता है तो 1560 पे यहाँ पे 20% का सर्किट लगा, यानी ऑलरेडी नीचे खुला और नीचे खुलने के बाद 20% जब आप घटाएंगे, यानी 20% के सर्किट को ऐड करेंगे तो 1560 रुपये आएगा, जो इस, जो कि इसका लोअर सर्किट लिमिट रीच हो गई थी। यहाँ आप देख सकते हैं हाई 1955 और लो 1560 का है 18 नवंबर 21 को। लेकिन एक चीज़ और देखेंगे, क्वांटिटी ज़बरदस्त ट्रेड हुई है और डिलीवरी भी काफ़ी अच्छी हुई है, करीब करीब 35 से 40 के ऊपर की डिलीवरी अच्छी मानी जाती है। डिलीवरी 43 हुई है, यानी गिरावट में लंबी अवधि के लोगों ने इसको ऐड किया है। इसको जिन लोगों ने आईपीओ में ऐड, ऐड नहीं किया था, ये आईपीओ में ऐड किया है, तो एवरेज आउट करने के लिए यहाँ पे बाइंग भी अच्छी हुई है। ये चीज़ एक ज़रूर पॉजिटिव है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब देखिए, 5 मिनट का चार्ट मैंने ओपन किया है और स्थिति आपके सामने है। लगा था एक बार कि ये संभलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर से एक तेज़ ब्रेकडाउन आया और ये 5-5 मिनट की जो कैंडल आप बाद में देख रहे हैं, करीब 5 कैंडल है, यानी 25 मिनट मार्केट के लास्ट के 25 मिनट स्टॉक लोअर सर्किट को हिट किए रहा। और यहाँ पे 1560 पे मैंने जो है सेलिंग ऑर्डर्स देखे थे, उसकी स्क्रीनशॉट भी लिया था, लेकिन वो गुम हो गया है। तो 2 लाख से ऊपर सेलर्स थे 1560 के प्राइस पर उसको बेचने के लिए, जबकि लोअर सर्किट को ऑलरेडी हिट किया हुआ था। जब 2 लाख शेयर्स को आप 1560 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप मानेंगे नहीं, 3150 करोड़ आता है, यानी 3150 करोड़ का माल यहाँ पे सेल करने के लिए लोग तैयार बैठे हुए थे। तो इस, इस चीज़ से एक मोटा मोटा आइडिया ये निकलता है कि कल की डेट में भी आपको यहाँ पे तेज़ गिरावट ज़रूर देखने को मिल सकती है। कल की लिमिट भी सर्किट की 20% की है, जो कि आप यहाँ बीएसई की साइट पर मैं आपको दिखा देता हूँ। अब 1560 से अपर बैंड 20% का ऊपर का बनता है 1876 का प्राइस, और लोअर सर्किट जो बनता है वो है 1251 का। देखिए, कल की डेट में लोअर सर्किट तो नहीं लगेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा वो दिक्कत वाली बात हो जाएगी, बहुत बड़ी गिरावट कहलाएगी, लेकिन हाँ 5-7% की मिनिमम गिरावट रहती है। अगर बाय the way stock इस प्राइस तक पहुँचता है तो मुझे लगता है तेज़ी से यहाँ पर बहुत तेज़ पुलअप आने की संभावना बनेगी अगर 1200 या 1300 के आसपास स्टॉक देखने को मिलता है। साथ ही साथ एक चीज़ और बताऊँ, जिन लोगों ने अब तक ऐड नहीं किया है और एक दांव खेलना चाहते हैं 6 से 8 महीनों का या फिर लंबी अवधि का, तो ये स्टॉक आपको जितना नीचे मिले वहाँ पे टुकड़ों में ऐड कर सकते हैं। ये चीज़ पहले भी मैंने आपको बताई थी। देखिए, अगेन चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे टुकड़ों में बाय किस तरह से कर सकेंगे। अगर आपका कैपिटल जो है छोटा है तो एक एक शेयर, दो दो शेयर यहाँ पे गिरावट में डाल सकते हैं। मीडियम कैपिटल है तो दो दो पाँच पाँच, अगर बड़ा कैपिटल है तो पाँच पाँच सात सात के शेयर आप हर गिरावट में यहाँ पे ऐड करेंगे, जिससे आपका एवरेज प्राइस डाउन हो जाएगा। और कल ही की तारीख में सारा का सारा ऐड ना कर दें, आपको कई दिन देखना चाहिए क्योंकि मार्केट की कई रिपोर्ट्स हैं वो भी आपको एक दिखाने वाला हूँ। उसमें ये बताया गया है कि आने वाले दिनों में पेटीएम और करेक्शन को झेलेगा। Pain has not been over yet, यानी दर्द जो है पेटीएम की गिरावट का अभी ख़त्म नहीं हुआ है, करेक्शन अभी ख़त्म नहीं हुआ है। अब देखिए जिन लोगों ने या तो आईपीओ में लगाया या नहीं भी लगाया और एवरेज आउट करना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। देखिए शेयर तो गिर ही चुका है, आपके आईपीओ में आपको लॉस है। अब अच्छी खबर ये हो सकती है कि आपको और गिरावट मिल सकती है इसको ऐड करने के लिए, जिससे आपका एवरेज प्राइस काफ़ी नीचे आ जाएगा। Don't hurry to buy Paytm, pain not over yet, could see significant correction in coming days, यानी एक बड़ी गिरावट की यहाँ पे अभी भी प्रबल संभावना बनी हुई है। उसके अलावा इस तरह का जो ये हरकत हुई है, सेबी से बड़ा नाराज दिख रहा है। SEBI likely to quiz investment bankers on Paytm listing fiasco. Paytm की लिस्टिंग के बाद दिन ये जो घटनाक्रम हुआ है इसको लेके सेबी जो है अब इन्वेस्टमेंट बैंकर्स से एक क्विज करने यानी इंटरव्यू या फिर एक तहकीकात करने की तैयारी में है कि इस तरह की आखिर हरकत हुई क्यों, आपके स्तर पर क्या कमी रह गई थी। अब देखिए आगे क्या बताया गया था, capital markets regulator will seek their views on why the stock tanked on the listing day. It also plan to examine if any comments made by the company officials और the bankers could have misled investors, said to people in the know. अब देखिए 27% की गिरावट के बाद यानी 7-8% की डाउन लिस्ट हुआ, उसके बाद 20% का लोअर सर्किट, अड़तीस हज़ार करोड़ रुपए चंपत हो गए पूरे कंपनी के वाइप आउट होते हुए देखने को मिले पहले दिन ही। अब देखिए आगे इन्होंने बताया कि लिस्टिंग डे की गेंस की कभी गारंटी नहीं होती, ये बात सच है, 5-10% ऊपर 5-10% नीचे ये चीज़ चलती है, लेकिन ये जो घटनाक्रम हुआ है इतनी बड़ी गिरावट का, इतने बड़े आईपीओ में जिसको खूब सीना चौड़ा करके कहा गया कि देश का अब तक का सबसे बड़ा आईपीओ है, ये आईपीओ बड़ा ज़रूर था लेकिन रेयरली ऐसी चीज़ होती है कि इतना स्टॉक गिर जाए पहले दिन में। सेबी ने क्लियर कट कह दिया है, SEBI will find out what went wrong. SEBI कहेगी, कह रही है क्या गलत हुआ है इसकी जांच तो हम करेंगे। It will also probe the trading pattern on the listing day, said an official. अब देखिए पेटीएम के खराब लिस्टिंग के खराब प्रदर्शन के बाद में कुछ और चीज़ें भी सामने आते हुए देखने को मिल रही है और बुरा इंपैक्ट इन स्टॉक्स पे आने वाला है मोबीक्विक पे और ओयो पे। ओयो न्यू एज का जो एक स्टॉक है, एक कंपनी है, साथ ही साथ मोबीक्विक का भी काफ़ी हद तक पेटीएम के जैसा बिजनेस है। पेटीएम फ्लॉप शो में raise questions on IPO plan by MobiKwik and OYO. तो इन दो कंपनियों पे और जूत पड़ने वाले हैं, यानी मार पड़ने वाली देखने को मिल सकती है, खराब रिस्पॉन्स इसको मिलने की संभावना बनेगी। आपने अगर पेटीएम में इस तरह की जो है लॉस लिया है, अगर आपको आईपीओ में आपने लगाया और आपकी उम्मीदें ख़राब हुई है, तो इन दो चीज़ में आप ध्यान रखना कि आने वाले समय में कोई भी आईपीओ में बिना सोचे समझे, बिना उसकी बैलेंस शीट का अध्ययन किए कभी भी पैसा ना लगाएं। तो देखिए काफ़ी बात हमने कर लिया, I hope कि आपको अच्छा लगा होगा वीडियो जान के, वीडियो देख के, रिपोर्ट्स देख के। अगर आपने आपका आईपीओ अलर्ट हुआ है या आपने शेयर्स बाई किए थे आईपीओ अलॉटमेंट के बाद यानी लिस्टिंग दे के दिन, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं किस प्राइस पे आपने लिए और आपका क्या और व्यू है, आप कितनी गिरावट यहाँ पे एक्सपेक्ट करते हैं।
मेरे ख्याल में तीन से चार परसेंट या पाँच परसेंट तक मिनिमम गैप डाउन ओपन होगा ये सोमवार को कल की डेट में। उसके बाद थोड़ी तेज़ प्रॉफिट बुकिंग और यहाँ पे देखने को मिल सकती है। उसके बाद बहुत ज़्यादा गिरावट ना होकर स्टॉक संभलेगा और वहाँ पे थोड़ी सी जो है टुकड़ों में बाय स्टार्ट हो जाएगा और वहाँ से एक पुलअप भी आ सकता है, जैसा कि आपने यहाँ देखा था सोलह सौ के बाद स्टॉक बहुत तेज़ी से सौ रुपये के ऊपर कूदते हुए देखने को मिला। ये पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल देखेंगे, ज़बरदस्त बाइंग हुई, लोगों को लगा शायद बॉटम आउट इसको यहाँ मान सकेंगे, लेकिन उसके बाद फिर लोगों ने एग्जिट करना स्टार्ट किया और अगेन ये ब्रेकडाउन आपके सामने है। तो इस तरह के चार्ट के पैटर्न आने वाले दिनों में और यहाँ बन सकते हैं। ट्रैप होने से अच्छा है आप इसको अच्छे से गिरने दें, पहले जितना इसको गिरना है गिरने देते हैं। मैक्वेरी की रिपोर्ट है, उन्होंने बारह सौ के टारगेट इनिशिएट किए हैं, फोर्टी फोर परसेंट की डाउन साइड उन्होंने एक्सपेक्ट किए। वो मैंने आपको लिस्टिंग डे के दिन ही वीडियो बना के इंटीमेट कर दिया था। मैक्वेरी बहुत बड़ा एक संस्था है, बहुत एक्सपर्ट्स लोग वहाँ बैठे हुए हैं, तो उन्होंने टारगेट ये ऑलरेडी लिस्टिंग से पहले ही बल्कि जो है दे दिए थे उन्होंने। नौ आठ नौ बजे उनकी रिपोर्ट आ गई थी मार्केट में। तो चलिए बात के लिए पेटीएम के बारे में काफ़ी डिटेल में। आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।